जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो भी बच्चे Shreshta yojana की तैयारी कर रहे हैं या nmms की Navodaya Vidyalaya Sainik school class 9 और जो pm yashasvi का फॉर्म आने वाला उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज के टॉपिक में ये कार्बन और उसके यौगिक से रिलेटेड जितने भी प्रश्न हैं या जीवाश्म ईंधन है, कोयला एवं पेट्रोलियम, उससे रिलेटेड प्रश्न हैं, उसको मैं पूरा कवर करूंगा और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बीच-बीच में भी बताते जाऊंगा और आखिरी में भी आपको मिलने वाले हैं। तो पूरा वीडियो अवश्य देखिएगा। और काफ़ी क्वेश्चंस जो हैं किताबों में नहीं रहते हैं लेकिन एक्सपेक्टेड रहते हैं कि आ सकते हैं, तो उनको मैं बीच-बीच में बताता जाऊंगा। तो एक कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठिए और उसको नोट कीजिए। देखिए कुछ चीज़ें हैं हमें जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम कॉन्सेप्ट नहीं समझेंगे तो आसान सा प्रश्न हमारा छूट जाता है। कार्बन को आप जानते हैं बच्चों, पीरियोडिक टेबल आपने देखा होगा, कार्बन को हम सी से डिनोट करते हैं, ठीक है। उसका एटॉमिक नंबर 6 और एटॉमिक मास होता है 12, ठीक है। उसके आइसोटोप भी हैं, उस पर हम डिटेल में नहीं जाएंगे। अब आइए कार्बन के अक्रिस्टलीय अपर रूप। अपर रूपों में कार्बन परमाणुओं की निश्चित जो व्यवस्था होती नहीं होती, अर्थात इनका क्रिस्टलीय संरचना नहीं होती है। तो इसमें क्या क्या आता है? इसमें देखिए कोयला आ जाएगा, लकड़ी आ जाएगा, जंतु चारकोल, शुगर चारकोल, काजल, लैम्प ब्लैक, ये सभी कार्बन के अक्रिस्टलीय अपर रूप हैं, ठीक है। तो ये आपने क्लियर हो गया, इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि इससे रिलेटेड आ जाएगा, इनमें से कौन नहीं है, इनमें से कौन है, कुछ भी तरह से ये क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। अब जंतु चारकोल देखिए, वह यह जंतुओं की हड्डियों के भंजक आसवन से बनाया जाता है। जंतु चारकोल में कैल्शियम फॉस्फेट के साथ, कैल्शियम फॉस्फेट हो गया, ठीक है, कैल्शियम फॉस्फोट, फॉस्फेट के साथ कैल्शियम कार्बन लगभग 12% होता है। इसका प्रयोग जो है चीनी उद्योग में गन्ने के रस को रंगहीन करने में तथा फॉस्फोरस यौगिक बनाने में किया जाता है। तो बच्चों इसका आप जंतु चारकोल का आप इस्तेमाल देख लिए कहाँ होता है, ठीक है। इसके बाद है शुगर चारकोल, जिसे कैरेमल भी कहा जाता है। शुगर चारकोल कार्बन का अक्रिस्टलीय अपरूप है। इसे चीनी, अब देखिए फॉर्मूला जरूर याद रखिएगा, C twelve H twenty two O eleven, यानी कि कार्बन के 12 एटम है, हाइड्रोजन के 22 और ऑक्सीजन के 11। पर सांद्र गंधक के अम्ल यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो लेंगे कि क्रिया के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। तो बनाने की प्रक्रिया आपने देख ली। तो गंधक का अम्ल चीनी से जल को अवशोषित कर लेता है और शेष कार्बन रह जाता है, तो प्योर कार्बन यहाँ रह जाता है और पानी अलग हो जाता है, ठीक है। शुगर चारकोल मुख्य रूप से अपचायक के रूप में प्रयुक्त होता है। यह धातु ऑक्साइड को धातु के रूप में अपचयित कर देता है, ठीक है।
इसके बाद है कार्बन क्रिस्टलीय अपररूप, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इससे भी सवाल आते हैं। इसमें एक डिफाइंड स्ट्रक्चर होता है बच्चों, चाहे आप हीरा कहीं कहीं का उठा लीजिए, फुलरीन उठा लीजिए, हीरा, फुलरीन, ग्रेफाइट, ये कार्बन के क्रिस्टलीय अपररूप हैं। इसमें जो संरचना होती है निश्चित होती है। अब ग्रेफाइट की बारी, ग्रेफाइट आप बच्चों जानते हो कि आप जो पेंसिल इस्तेमाल करते हैं उसमें ग्रेफाइट का इस्तेमाल होता है। ग्रेफाइट का कई जगह इस्तेमाल है और इससे सवाल कई बार आए हुए हैं विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में। ग्रेफाइट स्लेटी रंग का मुलायम एवं चिकना पदार्थ है। इसका जो गलनांक है, मेल्टिंग पॉइंट 3700 डिग्री है। इसे देखिए इसका इस्तेमाल एक विद्युत सुचालक, मतलब एक उसमें होता है, न्यूक्लियर प्लांट में होता है, अभी हम देखते हैं नीचे, तो ये विद्युत का सुचालक होता है, अतः इसका प्रयोग विद्युत इलेक्ट्रोड बनाने में तथा पेंसिल बनाने में किया जाता है। तो कई बार आता है, ऑप्शन दे देता है इसमें से कौन विद्युत का सुचालक कुचालक नहीं है, तो ग्रेफाइट उसमें लगभग जिक्र रहता है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा ग्रेफाइट एक सुचालक है, ठीक है। इसके बाद इसमें कार्बन के अक्रिस्टलीय रूप को विद्युत भट्टी में गर्म करने में बनाया जाता है, यह अपारदर्शी होता है। तो हमने देख लिया जो कृत्रिम ग्रेफाइट है वो किस हिसाब से बनाया जाता है। फिर अत्यधिक उच्च दाब तथा ताप पर ग्रेफाइट को हीरे में परिवर्तित किया जा सकता है। उच्च ताप एवं दाब पर ग्रेफाइट के कार्बन परमाणु की संरचना पुनः व्यवस्थित हो जाती है। कांच काटने एवं अन्य औजारों में प्रयुक्त हीरा ग्रेफाइट से बना होता है, ठीक है। अब हीरे की बात है, हीरा कई बार आता है। आ, इसमें देखिए कार्बन का एक परमाणु कार्बन के अन्य चार परमाणु से जुड़ा होता है, ये इंपॉर्टेंट है। कार्बन परमाणुओं की चतुष्फलकीय व्यवस्था के कारण यह पूर्णतः आबद्ध, कठोर एवं त्रिविमीय संरचना है। हीरा प्रकृति का कठोरतम पदार्थ है। कई बार आता है कि सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है, उसमें एक छोटा सा ऑप्शन हीरा दे देते हैं। हीरा प्रकाश में पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकता है। क्यों चमकता है ये भी कई बार सवाल आता है हीरे का, आपने खुद भी पढ़ा होगा कई बार एमसीक्यू में, ठीक है। इसके बाद देखिए फुलरीन, ग्रेफाइट को अत्यधिक उच्च ताप पर गर्म करके कार्बन का अपरूप फुलरीन का निर्माण किया जाता है। फुलरीन जो है क्रिस्टलीय कार्बन जिसमें 30 से 960 परमाणुओं की एक अणु प्राप्त होता है। इसको फुलरीन को देखिए बच्चों, फॉर्मूला इसका भी आया हुआ कई बार सी सिक्सटी। फुलरीन विद्युत का कुचालक होता है, ये सुचालक नहीं है, ध्यान रखिएगा। इसका आकार जो है फुटबॉल की तरह होता है, तो फुटबॉल के आकार का स्ट्रक्चर इसमें बना रहता है, ठीक है। फिर है देखिए प्रथम कार्बन कार्बनिक यौगिक, सवाल आया कई बार कि लैब में बनाया गया प्रथम कार्बनिक यौगिक कौन सा है और किसने बनाया, तो होलर ने बनाया प्रयोगशाला में, और यौगिक जो है यूरिया का संश्लेषण किया था। तो क्या लिया था उसने, अमोनियम साइनेट लिया था और गर्म करने पर इसके क्रिस्टल्स यूरिया के आ गए थे। यूरिया में देखिए इधर दो एन एच टू रहेंगे, ठीक है, इधर दो एन एच टू रहेंगे, इसको आप ध्यान रखिएगा स्ट्रक्चर को, ठीक है।
अब देखिए कार्बनिक यौगिक किसको कहते हैं, जिसमें कार्बन अनुपस्थित रहता है, सिंपल सी बात है, ठीक है, बहुत ज़्यादा उसमें दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। इसके बाद है कार्बनिक यौगिक कौन है, जिसमें कार्बन उपस्थित होता है, जिसमें भी सी फॉर्मूला मिल जाए तो आप जान लीजिए उसमें कार्बन है। और देखिए सामान्यतः क्या होता है, कार्बनिक यौगिक हमेशा हाइड्रोकार्बन या उसके व्युत्पन्न होते हैं। कार्बनिक रसायन, रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें कार्बनिक यौगिकों का अध्ययन किया जाता है, कार्बनिक रसायन कहलाती है, ठीक है। एक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का अलग से ही बना हुआ है। हाइड्रोकार्बन, कार्बन तथा हाइड्रोजन तत्वों के रासायनिक संयोग से बने यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। इसमें देखिए मीथेन का फॉर्मूला सी एच फोर हो गया, इथेन का सी टू एच सिक्स हो गया, तो ये जनरल एसिटिलीन हो गया, ये हाइड्रोकार्बन के रूप में आते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन, इसका बहुत है असंतृप्त, ये दोनों आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तेल घी के बारे में भी इस पर सवाल कई बार आए हुए हैं। वे हाइड्रोकार्बन यौगिक जिसमें कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंध हो, एकल देखिए एकल बॉन्ड हो, कोई डबल बॉन्ड ना हो, अर्थात कार्बन की चारों संयोजकता एकल बंध द्वारा संतृप्त होती हो, संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। अब देखिए बच्चों इसमें बॉन्ड में हल्का सा समझा दूं, कोई एक कार्बन है ना उसमें चार चार ये लोगों से जुड़ सकता है, इतना ध्यान रखिएगा। चार से नहीं जुड़ा है तब वो, वो रहेगा ही नहीं, ठीक है। तो चार बॉन्ड इसको बनाने पड़ते हैं, तो चार हाइड्रोजन होते हैं, चारों हाइड्रोजन, ठीक है। यही चीज़ देखिए यहाँ पर, ये देखिए किसी भी कार्बन को आप देख लीजिए चार से जुड़े हुए हैं, ठीक है। ये जो जुड़ रहे हैं ये ये आपके, ये देखिए मीथेन का फॉर्मूला है सी एच फोर, ठीक है। ये देखिए सी टू एच सिक्स, हाइड्रोजन इसमें छः हैं, तो ये मीथेन हो गया, ये इथेन हो गया। तो इस तरह के जो भी स्ट्रक्चर होंगे जिसमें डबल बॉन्ड नहीं है वो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं। असंतृप्त में देखिए जिसमें कार्बन कार्बन परमाणुओं के मध्य कम से कम एक द्विबंध या त्रिबंध होता है, ठीक है। तो एथिलीन का देखिए, एथिलीन में क्या है, डबल बॉन्ड है, दो कार्बन हो गए। अब देखिए इसको दो ऑलरेडी कार्बन जो है दो से जुड़ा हुआ है, इसको दो और चाहिए, तो भाई दो हमने हाइड्रोजन यहाँ जोड़ दिए, दो हाइड्रोजन हमने जोड़ दिए, तो देखिए सी टू एच फोर आ गया कि नहीं आ गया ये वाला फॉर्मूला। चार हाइड्रोजन है इसमें और दो कार्बन है, ठीक है। तो आप इसको इस तरह की एक और स्ट्रक्चर बना दूँ। ये है एसिटिलीन, एसिटिलीन का इस्तेमाल आप वेल्डिंग वगैरह में होता है। ये देखिए ट्रिपल बॉन्ड हो गया इसमें, ठीक है, तीन बॉन्ड हो गए तो बस एक हाइड्रोजन जुड़ेगा, ठीक है। तो सी टू एच टू देखिए इसलिए ये फॉर्मूला होता है। तो कुछ चीज़ें आप डायग्राम से जान जाएंगे तो अच्छा रहेगा, ये आगे आपको पढ़ने में काफ़ी मदद करेंगे। इसके बाद है मीथेन। मीथेन देखिए सरलतम हाइड्रोकार्बन है सी एच फोर, ठीक है। इसके एक अणु में, अब मैंने बता दिया ऑलरेडी मीथेन का, ये जानिए जो सबसे बड़ी बात है प्राकृतिक गैस है और तेल कुएं से निकलने वाली गैसों में उपस्थित होती है। दलदली देखिए कई बार सवाल आता है धान के खेत में कौन सी गैस निकलती है, और सबसे बड़ी बात ये ओजोन लेयर को बच्चों नुकसान पहुंचाता है ये भी, ठीक है। तो पेड़ पौधे हम अन्य कार्बनिक, और ये आपके ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी उत्तरदायी है, ठीक है। तो मीथेन का कई मल्टीपर्पज़ रोल है, हर एक जगह है, ठीक है। तो ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है। ओजोन पे बहुत ही कम है, इनडायरेक्टली है, ठीक है, लेकिन ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए हमारा उत्तरदायी है। हमारी पृथ्वी का तापमान इसकी वजह से भी बढ़ रहा है। तो दलदली स्थानों में पेड़ पौधे और अन्य कार्बनिक पदार्थों के सड़ने से मीथेन गैस उत्पन्न होती है। इसे मार्स गैस भी कहते हैं। तो कई बार आता है मार्स गैस किसे कहते हैं। मीथेन और वायु के मिश्रण को प्रज्वलित करने पर भयंकर विस्फोट होता है। कोयले के खानों में विस्फोट का कारण मीथेन ही है। तो कई बार कोयले की खदान में आग लग जाना इस यही कारण बनता है उसके पीछे। ईंधन हमने जा, जान लिया, जो आ, क्रिया उष्मा उत्पन्न करती है वे पदार्थ दहन करने पे वो ईंधन कहलाते हैं, ठीक है। तो जैव द्रव्यमान आपके बायोमास हो गया। अब थोड़ा सा हम लोग जल्दी बढ़ेंगे। गोबर गैस देखिए, डीजल आप मिट्टी के तेल पेट्रोल वगैरह आप जानते हैं। गोबर गैस देखिए, गोबर गैस किसका मिश्रण है? मीथेन का, कार्बन डाइऑक्साइड का, H2S का। वाटर गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के। आता है सवाल, वाटर गैस क्या है, कोल गैस क्या है, प्रोड्यूसर गैस देखिए प्रोड्यूसर गैस का कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन है। प्राकृतिक गैस CH4 है। द्रवित पेट्रोलियम गैस LPG आप जानते ही हैं, liquefied petroleum gas LPG। Rocket ईंधन में किसका इस्तेमाल करते हैं? मेथिल हाइड्रोजन का, द्रवित हाइड्रोजन का आदि जेट रॉकेट और मिसाइलों में प्रयुक्त ईंधन होता है, ठीक है। पेट्रोलियम उत्पत्ति सबको पता है बच्चों की अरबों साल पहले जो मृत जंतु हो गए, पेड़ पौधे दब गए, तो दब दब के प्रेशर की वजह से ये बन गए थे, ठीक है। ये पे, पेट्रोलियम शब्द पेट्रा यानी कि चट्टान, ओलियम मतलब तेल होता है, उससे लिया गया है। पॉइंट्स बच्चों बहुत ढेर सारे हैं, एमसीक्यू भी इससे रिलेटेड हैं। ये देखिए, इसके बाद द्रव सोना है, लिक्विड गोल्ड किसे कहा जाता है आपको पता है, ये पेट्रोलियम को ही कहा जाता है, आया हुआ ही सवाल, ठीक है। और विश्व का सबसे पहला तेल कुआं कई बार आया, अमेरिका के पेंसिल्वेनिया में 1859 में खोदा गया था और भारत का पहला 1867 में असम में खोदा गया था, ठीक है। तो ये आप जान के काफ़ी इंपॉर्टेंट। पेट्रोलियम का देखिए शोधन किया जाता है, बिना उसके नहीं हो सकता है, ठीक है। तो इसमें रिफाइनरी में आसवन विधि से किया जाता है। पर और इसमें देखिए प्रभाजी आसवन से पैराफिन मोम, स्नेहक तेल, डीजल, केरोसिन, पेट्रोल, ईथर, प्राकृतिक गैस प्राप्त होता है। तेल के कुओं से देखिए पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस दोनों प्राप्त होते हैं। प्राकृतिक गैस को उच्च दाब व निम्न ताप पर संपीड़ित करके द्रवित किया जाता है और इसे इससे ही सीएनजी बनती है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जो कि इस समय कार गाड़ियों में, ऑटो वगैरह में इस्तेमाल हो रहा है। एलपीजी आप जानते हैं, इसको लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कहते हैं। पता लगाने के लिए कई बार सवाल आए, इधर भी कई सालों से नहीं आया लेकिन आ सकता है। ये इसमें इथाइल मरकैप्टन का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, ताकि वो गंध आप पहचान लें। और एलपीजी में आइसोब्यूटेन और प्रोपेन गैसों का मिश्रण होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये गंधहीन होती हैं, गंधहीन होने की वजह से ही इसमें इथाइल मरकैप्टन मिलाया जाता है ताकि वो एकदम पता चल जाए कि गैस लीक हो रही है, ठीक है। कोयला, अब कोयला पे बच्चों काफ़ी सवाल आते हैं, ठीक है। प्रमुख रूप से देखिए भूरा कोयला जिसे हम लिग्नाइट कहते हैं, और <clears throat> इसमें ध्यान रखिएगा एक पीट कोयला होता है, मैं तीन कोयले में यहाँ लिख दे रहा हूँ और इसको आप अलग से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए डामर कोयला जिसको बिटुमिनस कहते हैं, इसमें 65% आपका कार्बन होता है और महत्वपूर्ण कोल ईंधन ये है हमारा, ठीक है। भूरा कोयला जिसे लिग्नाइट कहते हैं, इसमें 38%, 19% दाह पदार्थ और शेष 43% इसमें नमी होती है। एंथ्रासाइट सब पूछा जाता है कि सबसे प्योर कोयला कौन सा है, तो वो है बच्चों एंथ्रासाइट, ठीक है। इसमें 96% कार्बन होता है, कार्बन की मात्रा जरूर आप नोट कर लीजिएगा। एक बच्चों होता है पीट कोयला, पीट, ठीक है, पीट कोयला, इसको नोट कर लीजिएगा। इसमें 60% होता है। इसमें सबसे कम कार्बन अगर पूछा जाए किसमें होता है तो पीट में होता है, ठीक है। और जो जनरली लिग्नाइट होता है और बिटुमिनस होता है, अगर एक उसकी सीरीज बनाए हम लोग तो पीट पहले आएगा, लिग्नाइट बाद में आएगा। इसको हम कर लेते हैं 70% लगभग, ठीक है। पहले पीट, फिर लिग्नाइट, फिर बिटुमिनस और एंथ्रासाइट एकदम आखिरी में आएगा, ठीक है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। दहन वाली प्रक्रिया पर ऑक्सीजन चाहिए होता है कर और इनडायरेक्टली में ये होता है। भाई कुछ प्रश्नों को हम लोग देखें। एक चीज़ बच्चों नोट कर लीजिएगा कि प्राकृतिक गैस होती है, जो हमारी नेचुरल गैस होती है, उसमें मुख्य रूप से मीथेन पाया जाता है, ठीक है। मीथेन जो है पाया जाता है, जो कि 80 से 90% होता है, ठीक है। इसके बाद ही ईथेन का आता है, इसके बाद ही ईथेन का आता है 6 से 10% और बाकी प्रोपेन ब्यूटेन थोड़ी थोड़ी मात्रा में रहते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट था। और कोक जो है लोहे के रिटार्ट में कोयले का भंजक आसवन करने से प्राप्त होता है। और कोक में कोक कोक में 80 से 95% कार्बन होता है, ठीक है। तो ये देखिए धातु कर्म में अपचायक के रूप में यह कार्य करता है कोक का। तो कोक का कई जगह ऐसे स्टील निर्माण में, ठीक है, ईंधन के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। पहला सवाल अभी आपके सामने ले रहा हूँ। विभिन्न पदार्थ जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है? खनिज है, मृदा है, जल है, प्लास्टिक नहीं है, ठीक है। इसके बाद आइए देखें, आ, वायु एक प्राकृतिक संसाधन है और मानवीय गतिविधियों से यह समाप्त नहीं हो सकती। यह अक्षय प्राकृतिक संसाधन के रूप में जानी जाती है। निम्नलिखित में से एक अनन्य अन्य अक्षय प्राकृतिक संसाधन कौन सा है? ठीक है, तो इसका बच्चों हम देखते हैं, कोयला नहीं है, पेट्रोलियम नहीं है, खनिज नहीं है, सूर्य का प्रकाश है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। फिर है निम्नलिखित में से कौन सा समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का एक युगल है? तो इसमें हम देखते हैं वन्य जीव और खनिज इसका एक उदाहरण है, ठीक है। उद्योगों में उपयोगी उत्पाद प्राप्त करने के लिए कोयले का प्रक्रमण किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद कोयले से प्राप्त नहीं होता? तो देखिए मैंने पहले भी बात किया था कि जो जो प्राप्त होते हैं उसको नोट कर लीजिएगा। कोक होता है, कोलतार होता है, कोल गैस होता है, लेकिन सीएनजी नहीं होता है। ठीक है, समाप्त होने वाले प्राकृतिक स्रोत हैं। बच्चों देखिए ऐसे ही सिंपल सवाल आने वाले हैं, कुछ बदलाव के साथ आ सकते हैं। ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे तो आपका आ जाएगा। तो समाप्त होने वाले प्राकृतिक स्रोत जो होते हैं उनकी मात्रा सीमित होती है। जैसे कोयला ज़मीन के नीचे भाई सीमित है, कभी ना कभी तो ख़त्म होना ही होना है। ठीक है, फिर है आपका जीवाश्म ईंधन जिनके अवशेषों से प्राप्त होता है। ठीक है, तो क्या उसको कहते हैं? मृत जीव। सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। कोयला जिन अवशेषों से बनता है, तो हमने जस्ट देखा कोयला जो है वो केवल वनस्पति से बनता है। ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। मृत वनस्पति के कार्बनीकरण से कौन सा पदार्थ बनता है? तो कोयला बनता है। अभी जस्ट इसका उल्टा ही था। ठीक है, फिर है कोलतार से नेफ्थलीन की गोलियां प्राप्त होती है। आपने देखा होगा सर्दियां जब मौसम आ जाता है, गर्म कपड़े मतलब गर्मी आ जाती है तो गर्म कपड़ों के साथ गोलियां रखी जाती हैं सफ़ेद सफ़ेद, उसी को नेफ्थलीन बॉल बोलते हैं। उसकी अलग सी गंध भी होती है। तो इनका उपयोग किसे भगाने के लिए आखिर क्यों किया जाता है? तो ये है इसके पीछे बच्चों एक तरह के कीड़े होते हैं मोथ, उसको भगाने के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम का अवयव नहीं है? ठीक है, तो देखिए पैराफिन मोम है, स्नेहक तेल है, मैंने नाम भी बताया था, पेट्रोल भी है, कोक यहाँ नहीं है। ठीक है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी है। पेट्रोलियम का निर्माण उन जीवों में हुआ जिनका आवास था, तो जिनका आवास समुद्र था। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। फिर है निम्नलिखित में से सही कथन का चयन कीजिए। ठीक है, प्राकृतिक गैस का परिवहन पाइपों द्वारा करना कठिन है, ये गलत है, हो रहा है। प्राकृतिक गैस की कमी यह है कि घरों में जलाने के लिए इसका सीधा उपयोग नहीं कर सकते, गलत है। प्राकृतिक गैस को संगठित प्राकृतिक गैस के रूप में अधिक दाब पर भंडारित किया जाता है, ये सही है। बाकी ऑप्शन गलत है। ठीक है बच्चों, अब कुछ सवाल हैं बच्चों जो जल्दी से मैं बता दूं जो मैंने बताए हुए हैं। कोयले का शुद्धतम रूप क्या है? तो कोयला का शुद्धतम रूप जो मैंने बताया था जिसमें सबसे ज़्यादा कार्बन होता है वो है एंथ्रेसाइट। ठीक है, तो ये कुछ अलग क्वेश्चन है जो मैंने बनाए हुए हैं, दिख नहीं पाएंगे अभी आपको। फिर है कार्बन का अपर रूप जिसका उपयोग धातु के निष्कर्षण में होता है वह है, तो वह है बच्चों आपका कोक। ठीक है, धातु के निष्कर्षण में होता है तो वो है आपका कोक। आ, कास्ट चारकोल यानी कि वुड चारकोल के कौन से गुण के कारण वह गैस मास्क बनाने में प्रयुक्त किया जाता है? तो वह है अच्छा अवशोषक। ठीक है, वुड चारकोल अगर फ्रिज में भी बदबू आ रही है तो अगर आप उसको रख देंगे तो उसकी गंध वो खींच लेगा, तो अच्छा वो अवशोषक है, इस वजह से उसका इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो ये सब कुछ अलग थे सवाल। और हड्डियों के भंजक के आसपास से मिलता है, मैंने बताया वो अस्थि चारकोल मिलता है, वो ये आपका बोन चारकोल हो गया। फिर है निम्नलिखित में से कौन छापे खाने की स्याही बनाने में उपयुक्त होता है?
तो छापे खाने की स्याही जो है उसमें काजल का इस्तेमाल होता है। ठीक है, आप इसको नोट कर लिए होंगे। आ, इसके बाद विश्व में को गर्म रखने के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? तो देखिए घुमावदार प्रश्न है, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन ये सब आ जाएंगे। ठीक है, इसके बाद है कार्बनिक यौगिकों के अपूर्ण दहन से क्या बनता है? तो इसका बच्चों आप आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि कार्बनिक यौगिकों के अपूर्ण दहन से क्या बनता है। फिर है सवाल आया है कई बार कि कैलोरी मान सबसे ज़्यादा किसका होता है? तो अगर चार ऑप्शन आपके पास है, मीथेन है, एलपी एलपीजी है, ठीक है, कोल गैस है, कोल गैस है और आपका हाइड्रोजन है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कैलोरी मान आपका हाइड्रोजन को होगा, इसको आप ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा। फिर सवाल है कि सबसे कम उष्मीय मान तथा प्रदूषणकारी ईंधन है। अगर ऑप्शन दिए जाएं कोयला, गोबर, एलपीजी और पेट्रोल, तो इसमें होगा बच्चों आपका आंसर गोबर। कई बार हमें ऑप्शन देख के हल करने होते हैं ऑप्शन के आधार पर। ठीक है, एलपीजी का मुख्य अवयव है, काफ़ी बार आया है कि एलपीजी में प्रमुखता क्या पाया जाता है, तो एलपीजी में बच्चों ब्यूटेन पाया जाता है। ठीक है, मैंने बताया भी है, अलग से नोट कर लीजिएगा। मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इन चारों को जब हम सुनते हैं तो कन्फ्यूज़न हो जाता है, ऑप्शन भी ऐसे ही रहते हैं। ठीक है, तो इसमें ब्यूटेन रहता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद है आ, गैसीय ईंधन, आखिर मतलब सबसे अच्छी बात क्या है गैसीय ईंधन की, मान लीजिए हमारे पास मिल गया तो इसे किसी भी क्षण जलाया जा सकता है, मतलब जहाँ हमें ज़रूरत पड़ा तो हम जला लेते हैं। ठीक है, खाना बना लिए, कुछ भी कर लिए। फिर देखिए सवाल जो मैंने बताया उसको रिवीजन करा दूँ। प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? तो मीथेन है, अभी जस्ट हमने देखा। प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है? प्रोड्यूसर गैस जो है किसका मिश्रण है? प्रोड्यूसर गैस, प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में नाइट्रोजन के मिक्सचर को प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। सबका अलग अलग इस्तेमाल है बच्चों, अब डिटेल बताऊंगा बहुत ज़्यादा समय हो जाएगा। फिर है जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है, तो कोयला हो गया, काफ़ी कुछ हो गया इसमें। ठीक है, और आज का आखिरी सवाल ले लूँ, निम्नलिखित में से कौन पेट्रोलियम तेल का घटक नहीं है? डीजल, सीएनजी, केरोसिन तेल, पैराफिन, मोम। ठीक है, तो इसमें जानते हैं हम लोग सीएनजी। इस तरह का प्रश्न हमने देखा था। तो आज का बच्चों वीडियो कैसा लगा, इसी तरह से अगर वीडियोस और बनाने हैं ज़रूर बताइएगा। Thank you, thank you very much.